आगे बढ़ते कुछ और खबर का रुख करते हैं और अब एक्शन में प्राइमरी मार्केट भी नजर आ रहे हैं और अब ola Electric के IPO को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कंपनी IPO का साइज घटा सकती है। आखिर ऐसा क्यों कर रहे हैं ये कंपनी? हमारे पास पूरी जानकारी लेकर अनुराग जोशी जुड़ चुके हैं। अनुराग, बताइए।
हमारे सूत्रों के मुताबिक ola Electric जो कि एक IPO लाने वाली है, वह जो रकम OFS कैटेगरी है, जो ऑफर फॉर सेल कैटेगरी है, उसको घटाने की विचार में है। तो और जो कंपनी के प्रमोटर हैं अभी, वह ये OFS कैटेगरी जो ऑफर फॉर सेल है, इसको अभी 1750 करोड़ रुपए से घटा के बारह बारह एक हज़ार से 1200 करोड़ लाने की विचार कर रहे हैं। अभी जो IPO का साइज़ है, जो कुल साइज़ है, वो 7,250 करोड़ आका जा रहा था। अगर ये प्लान इम्प्लीमेंट होता है तो IPO का साइज़ घट के 6,500 करोड़ हो सकता है। अभी ये OFS कैटेगरी है, इसके साथ एक अन्य न्यू प्राइमरी इशू है 5,500 करोड़ का, जो कि प्लान के मुताबिक होगा। अभी Ola Electric को पिछले महीने ही सेबी ने ये अनुमति दी थी IPO लाने के लिए, उनके जो DRHP है उसकी उसको अप्रूवल दिया था। 2017 में Ola Electric स्थापित हुआ था और ये इस, इसकी एक तमिलनाडु में एक electric vehicle two wheeler factory है और यह प्लान Ola Electric पिछले साल से कर रहा था और दिसंबर लास्ट पिछले साल Ola Electric ने सेबी के साथ एक DRHP फाइल किया था, जो कि पिछले महीने ही अप्रूव किया गया था।
तो ये है प्राइमरी मार्केट से जुड़ी बड़ी खबर। IPO size यहाँ पर उस वहाँ पर कंपनी में कमी कर सकती है। Ola Electric 5500 करोड़ के नए शेयर्स ऑफर करेगी और Ola Electric का तमिलनाडु में भी एक टू व्हीलर ब्रांड, मौजूदा निवेशक IPO में अपनी कम हिस्सेदारी बेचेंगे। इस तरीके की खबरें यहाँ पर निकल कर आ रही है Ola Electric से जुड़ी। तो चलिए, क्या आगे इस पर अपडेट होता है, इस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। लेकिन अभी अभी थोड़ी देर पहले हम अपनी एक्सक्लूसिव खबर चला रहे थे, क्योंकि ये IPO काफ़ी बड़ा है Ola Electric का, और उस पर हमारे सहयोगी अभी हमें जानकारी दे रहे थे कि कंपनी IPO का जो साइज़ है वो घटा सकती है। क्योंकि आप हमारे साथ जुड़े हैं, आ, क्या ट्रैक कर रहे थे आप Ola Electric के IPO को, और अब जो साइज़ घटाने की बात की जा रही है वो भी आपको बता देते हैं। 7,250 करोड़ से घटाकर छः हज़ार पाँच सौ करोड़ का हो सकता है। तो क्या लग रहा है आपको, आ, क्या रीज़न होगा कंपनी का, क्योंकि कह रहे हैं कि प्रमोटर अब कम हिस्सा बेच सकते हैं इसके ज़रिए, तो इस ये जो पूरा डेवलपमेंट हो रहा है, अपडेट्स आ रहे हैं, क्या इसका ola Electric के IPO को इनिशियल रिस्पांस में कुछ फ़र्क आप देख रहे हैं?
जी, डेफिनेटली यहाँ पर स्टॉक तो जो IPO आएगा वो सब्सक्राइब होने का तो फुल संभावना है, चाहे वो 7,200 करोड़ का आता है या घटाकर अगर 5,600 करोड़ का भी करे, तो जो एक IPO यूफोरिया है प्राइमरी मार्केट में, जो एक अपबीट मोमेंटम है वो बरकरार रहेगा। तो अगर स्टॉक में अगर ये इनका IPO size घटाते हैं तो हमें लगता है ओवर सब्सक्रिप्शन बढ़ेगा और लिस्टिंग गेन भी थोड़ा सा बढ़ सकता है। तो यहाँ पर अगर ये IPO चाहे 7,200 करोड़ का या 5,600 करोड़ का है, it's a subscribe for listing gain definitely.
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया राघवेंद्र जी आपका अपना ही पूरा एनालिसिस हमारे साथ शेयर करने के लिए। तो IPO IPO Ola Electric का IPO काफ़ी अट्रैक्टिव है और इसका इंतज़ार भी है और इस वक्त IPO मार्केट में यूफोरिया भी चल रहा है। तो ये जो खबरें आ रही है, अपडेट आ रही हैं, अभी इसका कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट कंपनी के रिस्पांस को नहीं पड़ेगा। तो ये है पूरा एनालिसिस, बाकी जो भी अपडेट आता है वो हम आपको बताते रहेंगे। शुक्रिया, शुक्रिया।